सारस क्रेन, उत्तर प्रदेश में एक व्यक्ति पर वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत मुकदमा दर्ज कर दिया गया। दरअसल एक व्यक्ति रायबरेली में रहता है, उसको सारस, एक सारस पक्षी जो होता है वो घायल अवस्था में मिला। इसने इसकी सेवा की, उसे ठीक किया, उसका इलाज किया। उसके बाद सारस काफ़ी उससे घनिष्ठ संबंध हो गए सारस के साथ, सारस से मित्रता हो गई और मित्रता की कहानी वायरल हुई। अखिलेश यादव, फिर राजनीति उस पर शुरू हुई और अंततः वन जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत उस पर मुकदमा दर्ज करके जंगल के जो कानून हैं उनके अनुसार उसने गुनाह किया था और फिर उस पक्षी को समसपुर पक्षी विहार जो कि रायबरेली में स्थित है वहाँ पर पहुँचा दिया गया। ये सारी कहानी आपको मालूम है। फैक्ट ये है कि वन जीव संरक्षण अधिनियम के किस अनुसूची के तहत सारस क्रेन सूचीबद्ध है, तो अनुसूची चार के तहत सूचीबद्ध है, याद रखिएगा, ये प्रश्न आ सकता है। बिग बी पहल क्या है? Bay of Bengal industrial growth belt, big B पहल, ये जापान की पहल है। बांग्लादेश को ढाका, चटगांव, कॉक्स बाजार क्षेत्र यहाँ औद्योगिक क्षेत्र के रूप में विकास करने में सहायता करने के लिए है। पूर्वोत्तर भारत को कनेक्टिविटी इससे मिलेगी, सीधे समुद्र से जुड़ने की, सीधे बंदरगाह से जुड़ने की, तो ये पूर्वोत्तर भारत के लिए काफ़ी अच्छा है, काफ़ी ये पूर्वोत्तर भारत के विकास के लिए बहुत अच्छी पहल है। जापान ने भारत को ध्यान में रखते हुए, हिंद प्रशांत क्षेत्र को ध्यान में रखते हुए इस योजना को चलाया है। सैम बर्न्स ये कौन है? विश्व गोल्फ चैंपियनशिप मैच प्ले खिताब इन्होंने जीता है। सैम बर्न्स ने विश्व गोल्फ चैंपियनशिप मैच प्ले खिताब। कैप्टिव रोजगार योजना किसने शुरू की? तो ग्रामीण विकास मंत्रालय अर्थात ग्रामीण विकास मंत्री गिरिराज सिंह द्वारा इसको शुरू किया गया। इसके तहत जो कैप्टिव रोजगार प्राप्त कर, कैप्टिव जो उद्यमी हैं, कैप्टिव कार्यकर्ता हैं, वो ग्रामीण युवाओं को प्रशिक्षण देंगे और उनको अपनी कंपनी में रोजगार देंगे। इसे दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना के तहत शुरू किया गया है। दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना दोस्तों 25 सितंबर 2014 को ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा ग्रामीण विकास के उन्नयन के लिए, विकास और उन्नयन के लिए शुरू किया गया था। नई दिल्ली में पहला अंतर्राष्ट्रीय क्वांटम संचार सम्मेलन आयोजित हुआ। पूछेगा पहला अंतर्राष्ट्रीय क्वांटम संचार सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? नई दिल्ली में आयोजित हुआ। लोकतंत्र शिखर सम्मेलन ये दूसरा संस्करण आयोजित हो रहा है। अमेरिका के द्वारा अमेरिका की पहल पर शिखर सम्मेलन आयोजित होने की ये परंपरा 2021 में शुरू हुई थी। अर्थात पहला संस्करण जो हुआ था 2021 में हुआ था लोकतंत्र शिखर सम्मेलन का।
दोस्तों, संयुक्त राज्य अमेरिका के अलावा इस बार सह मेजबानी इसकी कोस्टारिका, नीदरलैंड, दक्षिण कोरिया और जाम्बिया ये देश कर रहे हैं, तो इन सब का नाम याद रखिएगा। 121 वैश्विक नेता इस बार आमंत्रित थे, पिछली बार 113 वैश्विक नेता इसमें भाग लिए थे। 121 वैश्विक नेता जो आमंत्रित थे उसमें पाकिस्तान ने भाग लेने से मना कर दिया, तो 120 इसमें शामिल हुए। ये एक आभासी सम्मेलन था, ठीक है। 29 और 30 मार्च ये याद रखिएगा, मैं भी डेट भी पूछ ले, ठीक। पाकिस्तान ने निमंत्रण को अस्वीकार कर दिया। 2021 में भी पाकिस्तान नहीं आया था, हालाँकि उसको निमंत्रण मिला हुआ था। भारतीय प्रधानमंत्री ने कल अर्थात 29 मार्च को इसमें वर्चुअली सम्मेलन को संबोधित किया। ताइवान इसमें फिर से आमंत्रित किया गया अमेरिका के द्वारा, जिसके कारण चाइना चिढ़ गया। चीन और रूस को आमंत्रित नहीं किया गया था। चीन ने इसी चिढ़ में 100 देशों के 300 प्रतिनिधियों को अपने यहाँ आमंत्रित कर लिया है। इजराइल दुनिया भर के सभी दूतावास, इजरायली जो दूतावास हैं उनको बंद करने का निर्णय ले लिया गया है। वहाँ पे चल रहे हड़ताल के समर्थन में आपको पता है कुछ ही दिन पहले वहाँ के रक्षा मंत्री को बर्खास्त कर दिया गया। इजराइल जो इजरायली गवर्नमेंट है, इजराइल के जो प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हैं उनके द्वारा उन पर तीन बड़े बड़े केसेस भी चल रहे हैं। तो इजराइल में कुछ इस समय अच्छा नहीं चल रहा है वहाँ के अगर राजनीतिक परिदृश्य में देखें तो। फिलहाल आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।